ओके स्टूडेंट लेस्ट नाव कांटिनुविद दूट टेवल ऑफ दो कनेक्टिव ठीक है तो पहला कनेक्टिव है नॉट नॉट जिसे हम कॉंपलीमेंट पी या डैश पी या बार पी से दिखा सकते हैं चीक है तो इसकी टेबल किस तरीके से बनेगी अब देख सकते हो य नॉट नॉट पी है उसमें आपको देख सकते हो आप यहां पे नॉट नॉट पी रिजल्ट इन्टू था पी इंटू इटसल्फ तो जो पी आ जाएगा तो नॉट नॉट पी ठीक है तो पहले पी नॉट हुआ ठीक है जो की वन का जीरो हो जाएगा और फिर लाइक अगर द्रएग्ष आपका लगा हुआ था वह गया यहाँ पर इस तरीके से चेकल है और दूसरा आप देख सकते हो यहां पर अभी जो चीकह यहां पर आप देख सकते हो की जैसी आप यह आ देख लोगे की तोह फिल गाल कि मिल रहा यह तो यह यहाँ पर हो रहा है P bar equals to P तो P bar का बापस से आपको P मिल रहा है ओके, like this next is this junction यानि कि और, तो this junction में किस तरीक से काम होगा, 0 and 0 यह 00 कहां से आया है, P, Q के लिए तो यह आपके serial numbers हैं 0, 1, 2 and 3 तो जब हम 2 की बात कर रहे हैं, तो 2 to the power यानि कि 4 combination of values can be there, तो जब 4 combination of values को हम यहाँ पर लेकर चलेंगे तो 4 combination में 0, 1, 2, 3, 4 आपके पास values आजाएंगी 0, 1, 2, 3, 4, 0 का binary होता है 00 1 का binary होता है 01 इसका 10 and 11, ठीक है, accordingly हम यहाँ पर P, Q को values assign कर देंगे और फिर यहाँ पर और लगाया हुआ है, तो और में एक शीज का ध्यान लगना है यहाँ पर जो 1 है, वो true है और 0 है, false, तो और में अगर दोनों false, यानि कि दोनों 0 होंगे तो 0 मिलेगा, कोई एक भी अगर true है तो 1 मिलेगा, true मिलेगा ओके तो इसलिए सिर्फ पहले वाले combination में जहाँ 00 है, आपको 0 मिल रहा है अधरवाइस तीनों में आपको 1 मिल रहा है नौ नेक्स्ट conjunction, यानि कि and तो and के लिए आपको यहाँ पर table बनानी है, वोई 4 combinations फिर से होंगे, 0, 1, 2, 3 इसकी values आप यहाँ लग से लिग दिए, जो आप P और Q का sign कर सकते हो पहले दोनों में 0 है, तो इसलिए 0 हो गया इसमें 0 और 1 है, तो भी 0 हो गया इसमें 1 और 0 है, तो भी 0 सिफ लास्ट वले में 1 और 1 है इसलिए आएगा 1 next implication, if then conditional, तो यह if then किस तरीके से काम करता है, in the conditional P Q तो तो इस लाइक P conditional Q, the first proposition the if clause ठीक है, P ठीक है, तो जो first proposition होगा, P यहाँ पर वो क्या है, तो P यहाँ पर क्या है P is called the antecedent, and the second proposition, then then clause जो है, यानि कि यह जो आपका Q है, if then तो यह कहलाएगा, if condition, या if proposition, और यह कहलाएगा, then proposition तो then clause जो है, then clause आएगा Q is here, जो कि कहलाएगा consequent, right तो antecedent और consequent, in more complex conditionals the antecedent and the consequent could themselves be compound propositions, ठीक है, तो वो खुद भी एक compound proposition हो सकते है तो यहाँ पर हम single symbol symbols लेके चल रहे हैं P और Q को, तो यहाँ P और Q की जगे कोई और statement, proposition statements भी हो सकते हैं, ठीक है तो the conditional P implication Q will be false when P is true, अगर P true है तो false आएगा, और if and then Q is false for all the other input combination it will be true ठीक है, तो अगर P true है, तो Q false आएगा, तो बस यहाँ पर P true है, तो Q false हो गया, बाकी सबके लिए यहाँ पर यह देख रहे हैं, आप ठीक है अगर आपका P true है और Q false है, तो आपको 0 मिलेगा, तो आप देख सकते हैं, पहले में P 0 है, तो कोई मतलब भी नहीं, 1 आ गया P 0 है, यहाँ पर कोई मतलब भी नहीं, 1 आ गया लेकिन अगर 1 है तो यहाँ पर क्या होगा, चेक करेंगे Q क्या है, तो अगर 1 है, यहाँ पर P is true and Q is false, तो यह condition बन गही हमारी P is true and Q is false तो आगया यहाँ पर हमारा 0 और दोनो 1 है, तो आगया 1 That's simple Now, equivalence equivalence, bidirectional result into false when one of its component proposition is true and other is false तो अगर एक true है और एक false है तो तो result आएगा, equivalence का वो false होगा ठीक है, इन simple words, we can remember like कि अगर P और क्यों दोनों equal है तो 1 आएगा, और अगर different है तो 0 आएगा तो P और क्यों दोनों equal है 1 आगया, दोनों different है, 0 हो गया तो 1 and 1, last में और first में